जून 1993 मुंबई पुणे हाईवे पर खोपोली के पास सुनसान झाड़ियों में छोटे बच्चे की लाश मिली। पुलिस की छानबीन करने पर पता चला कि वो लाश करीब 1 साल के बच्चे बंटी की थी, जो कुछ महीने पहले गायब हो गया था। पर बंटी अकेला नहीं था। 1990 से लेकर 96 के दौरान बंटी जैसे कई बच्चे वेस्टर्न महाराष्ट्र के आसपास से गायब हुए थे और गायब होने के कुछ महीनों बाद उनकी बॉडीज सुनसान इलाकों में पाई गई। ये बच्चे कौन थे? इनके साथ हुआ क्या था? कौन था इन सारी घटनाओं के पीछे? इन सब के पीछे थी तीन चालाक औरतें, एक मां anjanabai और उसकी दो बेटियां रेणुका और सीमा, the Gavit sisters. Anjanabai 1973 में नासिक से अपने आशिक के साथ भागकर पुणे आई थी और वहां उसने अपनी बेटी रेणुका को जन्म दिया। रेणुका के पैदा होते ही उसके पिता, जो कि एक ट्रक ड्राइवर थे, उसे और anjanabai को छोड़कर फरार हो गए। anjanabai को मामूली चोरी चकारी की आदत थी। वो इन चोरियों के सहारे अपना जीवन गुजारा करती थी। थोड़े वक्त के बाद anjanabai ने मोहन गवित नाम के इंसान से शादी की। मोहन एक रिटायर्ड सोल्जर था। 1975 में मोहन और anjanabai की बेटी सीमा का जन्म हुआ। anjanabai की चोरियों के चलते मोहन को कई बार पुलिस का सामना करना पड़ रहा था और इस सबसे तंग आकर उसने anjanabai को छोड़ देने का फैसला किया। कुछ ही समय में मोहन ने दूसरी शादी कर अपना घर बसा लिया था, लेकिन anjanabai और उसकी बेटियां मोहन को भुला नहीं पाई थी। आगे चलकर उससे बदला लेंगे, ऐसे विचार उन्हें आते रहते थे। रोजमर्रा की जिंदगी में anjanabai की चोरियां बढ़ती गई, क्योंकि उसने अब अपनी बेटियों को भी चोरी करना सिखा दिया था। कई सालों तक ये तीनों महाराष्ट्र के पश्चिमी इलाकों में मशहूर मंदिरों में जतरा और त्योहारों में शामिल हुआ करते थे। जब सब भक्ति में लीन होते, ये माँ बेटी की तिकड़ी दूसरों से कीमती सामान, स्पेशली औरतों से उनके गहने कुछ इस तरह चुराती कि किसी को भी भनक नहीं पड़ती थी। ऐसे लूटपाट को अंजाम देकर वो तीनों अपना घर चलाते थे। चोरी करना तो इनके लिए एक रूटीन काम था, लेकिन एक ऐसा मोड़ आया जिसके बाद इनके पाप का घड़ा कई ज्यादा भर गया। 1989 में रेणुका की शादी किरण शिंदे नाम के एक टेलर से हुई और फिर उसने अपने बेटे को जन्म दिया। इसके बाद भी उसकी चोरियां कम नहीं हुई। एक दिन सन 1990 में रेणुका पुणे के चतुर्श्रृंगी मंदिर में चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ी गई। उसे लगा कि इस बार उसे जेल हो जाएगी। इसी टेंशन में उसे एक शातिर ख्याल आया। जब लोगों ने उस पर इल्जाम लगाए, रेणुका ने उनसे कहा मैं यहां अपने बेटे के साथ आई हूं। भला एक मां जिसके हाथ में इतना छोटा बच्चा हो, वो चोरी कैसे कर सकती है? इस तरह अपने बेटे का इस्तेमाल कर रेणुका सजा से तो बची गई और उसने लोगों की सिंपैथी भी हासिल कर ली। रेणुका के चेहरे पर शैतानों जैसी मुस्कुराहट थी। उसने सोचा चोरी भी कर ली और पकड़े जाने से भी बच गई। अपनी मां और बहन को जब ये बात उसने बताई, इस घटना से प्रेरित होकर उन्होंने एक साजिश रची। छोटे बच्चों को एक ढाल या डिस्ट्रैक्शन की तरह यूज करके चोरी से बच निकलना। उन्होंने अपहरण करना शुरू कर दिया। मुंबई, पुणे, थाने, कल्याण, कोल्हापुर और नासिक जैसे भीड़ भाड़ वाले इलाकों से वो छोटे बच्चों को किडनैप करने लगी। उनके विक्टिम्स यूजुअली 1 से 5 साल के गरीब बच्चे होते थे, जिनके माता पिता के पास अपने बच्चे को ढूंढने के लिए ना ही कोई साधन होते और ना ही वो कंप्लेंट फाइल कर पाते। जहां कंप्लेंट्स फाइल हो भी जाती तो लैक ऑफ एविडेंस के चलते सख्त कार्रवाई नहीं हो पाती। जुलाई 1990 में जब रेणुका ने सतारा से एक भिखारी के बच्चे को अगवा किया, पुणे लाकर उसे संतोष नाम दे दिया गया। संतोष को अपनी ढाल बनाकर न जाने कितनी चोरियों से वो बच निकली। अप्रैल 1991 संतोष कोल्हापुर के महालक्ष्मी मंदिर में लाया गया। यहां सीमा एक लेडी का पर्स चुराते हुए पकड़ी गई। इस वक्त संतोष anjanabai के पास था और उसने लोगों को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए संतोष को जोर से गिरा दिया। सबका ध्यान सीमा से हटकर संतोष उस छोटे से बच्चे पे चले गया और सीमा इसी का फायदा उठाकर बच निकली। जब वो संतोष को लेकर मंदिर से निकले, उस 1 साल के बच्चे की रोते हुए बुरी हालत थी, क्योंकि उसे काफी गहरी चोटें आई थी। anjanabai डर गई, ये सोच के कि कहीं उसके रोने की आवाज से वो पकड़े ना जाएं। पास ही एक इलेक्ट्रिक पोल था। anjanabai ने संतोष के सर को उस पोल के अगेंस्ट जोर से तब तक मारा जब तक वो 1 साल का बच्चा अपनी जान से हाथ धोना बैठा। इसके बाद उसकी बॉडी को दूर फेंक दिया गया। ऐसा ही दर्दनाक किस्सा गौरी का था। जब गौरी रोना बंद नहीं कर रही थी, उस 1.5 साल की बच्ची को इन तीनों ने मारकर उसकी बॉडी के टुकड़े कर दिए और ये टुकड़े एक बैग में भर दिए। और उसके बाद वो लोग उषा टॉकीज पहुंचे सिनेमा हॉल में, जहां पर जाकर उन्होंने मूवी देखी। इस दौरान वो बैग उन्होंने अपनी सीट के नीचे रखा। उन्होंने वो बैग वहां के लेडीज रूम में छोड़ दिया। संतोष और गौरी के अलावा उन्होंने कई बच्चों को बेरहमी से मार के उनकी बॉडी से पीछा छुड़ा लिया। तीनों औरतें बच्चों को अलग अलग तरीकों से मारती और किरण उनकी बॉडीज डिस्पोज ऑफ करने में सहायता करता। सन 1990 से 1996 के दौरान इन चारों ने ऐसे करीब 40 बच्चों का अपहरण किया। 40। एक के बाद एक घिनौने अपराधों के बाद एक अपराध ऐसा हुआ जिसने इनके सारे काले चिट्ठे एक्सपोज कर दिए। अक्टूबर 1996 मोहन गवित और उसकी दूसरी बीवी प्रतिभा ने उनकी 9 साल की बेटी क्रांति के गुमशुदा होने की एफआईआर नासिक में दर्ज कराई।
और उनका शक anjanabai और उनकी बेटियों पर था, क्योंकि वो जानती थी कि ये तीनों उसके परिवार से नफरत करते थे। इन्वेस्टिगेशन की खबर सुनते ही anjanabai, रेणुका और सीमा और किरण भी अंडरग्राउंड हो गए थे। उनके मन में मोहन और प्रतिभा के लिए नफरत और भी बढ़ गई। इस बात का बदला लेने के लिए अब इन्होंने मोहन की छोटी बेटी को अगवा करने का सोचा। बदले का भूत तो इनके सर पे ऐसे सवार था कि वो बिना कुछ सोचे समझे वापस शहर में आ गए। और इसी वक्त नवंबर 1996 में पुलिस ने anjanabai, रेणुका, सीमा और किरण को अरेस्ट कर लिया। अरेस्ट के बाद पुलिस ने इनके नासिक के घर पे रेड की तो उन्हें बच्चों के कुछ खिलौने के साथ बहुत सारे कपड़े मिले जिन पर खून के दाग थे। इससे पुलिस का शक और गहरा हो गया। पूछताछ के दौरान तीनों औरतों ने ऐसी मासूम शक्ल बनाए रखी थी जैसे वो एकदम बेखबर हो। पुलिस ने काफी जोर लगाया एंड एट लास्ट सीमा ने अपनी चुप्पी तोड़ी। उसने कबूल कर लिया कि उन्होंने मिलकर मोहन और प्रतिभा की बेटी क्रांति का अपहरण और कत्ल किया और उसकी बॉडी पुणे में एक गन्ने के खेत में दफना दी। सीमा ने यह भी एक्सेप्ट किया कि यह सब उसकी मां anjanabai के कहने पर किया गया था। क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट यानी सीआईडी इन चारों के पिछले अपराधों की जांच पड़ताल में लग गई, क्योंकि जो कपड़े उनके घर से बरामद हुए थे वो सब अलग अलग साइजेस के थे। इससे यह तो साबित हो गया था कि उनके कई सारे विक्टिम्स थे। दूसरी ओर केस में एक टर्निंग पॉइंट आया। सजा के डर से किरण शिंदे ने नासिक कोर्ट के केस में अप्रूवर की एक गवाह बनने की अर्जी पेश की। उसने अपनी पत्नी, सास और साली की हर करतूत से पर्दा उठा दिया और पुलिस को डिटेल्ड इंफॉर्मेशन दी, जैसे घटनाओं के टाइमलाइन और तीनों के किए हुए चोरी, अपहरण और खून के किस्से। किरण ने पुलिस को उन जगहों की भी जानकारी दी जहां बच्चों की बॉडीज डिस्पोज की गई थी। किरण के सहयोग के कारण उसे कोर्ट से माफी मिल गई। साल 1997 कार्रवाई के बीच कस्टडी में anjanabai की बीमारी के कारण मौत हो गई। इस समय तक ट्रायल की शुरुआत भी नहीं हुई थी। जब ट्रायल शुरू हुआ, किरण के अलावा 150 गवाहों के स्टेटमेंट्स प्रोसिक्यूशन द्वारा रिकॉर्ड किए गए थे। In June 2001, Kolhapur Sessions Court found Renuka and Seema guilty of 13 kidnappings and 6 murders on grounds of the available evidence. और इसी कारण दोनों बहनों को सजाए मौत सुनाई गई। 2004 में उनकी डेथ सेंटेंस को बॉम्बे हाईकोर्ट ने भी अप्रूव किया। 2006 में सुप्रीम कोर्ट ने दोनों बहनों की अर्जी ठुकराते हुए फांसी की सजा को कायम रखा। इसके बाद सीमा ने 2008 में और रेणुका ने 2009 में अपनी मर्सी पिटिशंस फाइल की और काफी सारी फॉर्मेलिटीज के बाद 2014 में प्रेसिडेंट ने भी इनकी अर्जी मंजूर करने से इनकार कर दिया। gavit sisters ने अपने लॉयर की मदद से बॉम्बे हाईकोर्ट में एक विचित्र रिक्वेस्ट की, वो ये कि उनकी फांसी की सजा को लाइफ इंप्रिजनमेंट यानी कि आजीवन कारावास में कन्वर्ट कर दिया जाए। उनका कहना था कि इतने सालों तक प्रेसिडेंट के जवाब का इंतजार करते करते उन्हें मानसिक तनाव का सामना करना पड़ा क्योंकि वो हर दिन मौत के डर में जी रही थी। 18 जनवरी 2022 के दिन बॉम्बे हाईकोर्ट ने जवाब मिलने में देरी से उन पर हुए मानसिक अत्याचार को ध्यान में रखते हुए उनकी ये अर्जी स्वीकार कर ली, एक्सेप्ट कर ली। प्रोसिक्यूटर उज्जवल निकम ने एक बार कहा था, We limited the period of killings to 6 years. However, this had been going on for longer than that. The women could not remember how many children they had killed. उन दोनों को ठीक से याद नहीं था कि उन्होंने कितने मासूम बच्चों को क्रूरता से मार दिया था, लेकिन सच्चाई तो ये थी कि इन्होंने न जाने कितने निर्दोष बच्चों को मौत के घाट उतार देने से पहले सोचा भी नहीं और ना ही कभी उनकी शक्लों पर पछतावों की कोई शिकन दिखाई। आप इस केस पर क्या सोचते हैं? कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा और कोई केस जो आप सुनना चाहते हैं उसे भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल raaaz को सब्सक्राइब करें और स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अनकही, अनसुनी एंड अनदेखी कहानियां।